ओम्न में शिवाय हरहर भादयो जैश्री महामकार पाच कड़वी बाते अगर आप इन्हें मेरी समझ लेंगे तो आपको कोई भी सफल होने से नहीं रोक सकता है यह बात मैं इसली भी आपको कह रहा हूँ क्योंकि आपको यह बाते बुरी लग सकती हैं उसके लिए मैं माफी आपसे मांगता हूँ लेकिन यह ग्रहो का सीरीज है ग्रहो का आपके जिवन पर क्या प्रभाव है आपके देवार पर आपके किसमत पर आपके भाग्य पर खासकर एंडिविज्वल अगर हम और और बात करें तो क्या प्रभाव है हम उस विशेर को लिखा इस सीरीज में बात कर रहे हैं इस सीरीज में एक मूल बात इसे समझने क्या हो शक्ता है कि जो आपका बेसिक नेचर है कभी भी किसी भी वक्ति का बुरा करने का नहीं है चाहकर भी आप किसी वक्ति का बुरा नहीं कर सकते आप हमेशा लोगों का भला चाहते आप किसी को ना नहीं कह सकते आपको सब की चिंता है जो आपके हितेशी है उनकी भी चिंता है जो आपके हितेशी नहीं है आपको उनकी भी चिंता है अब ऐसी परिस्तिति में एक व्यक्ति जो होता है वो एक बहुत बड़ा व्यक्तितु है आपका और इतना बड़ा व्यक्तितु होने की वज़े से व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसी परिस्तितिया निर्मित होती है कि वो सही निर्णय नहीं ले पाता है और जब सही नहीं कर सकता हमेशा किसी की मदद के लिए वो तकपर है आगे हैं उससे जो भी बन पाता है वो जरूर आप करते हैं इन सभी विवस्थाओं को इन सभी चीजों को ब्रहस्पती से जोड़ा जाता है और इसका सीधा सा भाव यही है कि आपकी कुंडली में ब्रहस्पती बहुत मजबूत है तो कि गुरू का जो भाव होता है सर्वहित की बात होता है सर्वसुप की बात होता है लेकिन हम एक जीवन में हैं हमारे साथ कहीं सारी स्थित्या उपर इस्थित्या है मैं बेशक कि यह आपको नहीं कहूंगा कि आप अपने व्यवार को बदले आप अपने जबाता है कि आप खुद को रोक नहीं पाते हैं बस मदत कर देते हैं जुब याप您े अच्छा बन पाता है और यही जो सुभाव है अयह ब्रहस्पति का सुभाव है और यह कोई भी विक्ति चाह कर भी से बदल नहीं सकता है आप कोशिश जरूर कर रहा है लेकिन इसका बाइपास हम कर सकते हैं और वो बाइपास है कि हमें किन लोगों की मदद करनी है किन की नहीं करनी है यह बहुत जादा आपको समझनी क्यों शक्ता है और कितनी मदद करनी है मदद का सिर्फ ये बतलब नहीं है क्योंकि अगर किसी वक्ति की बार-बार मदद करेंगे तो आप उसे अपाहिज बनाएंगे क्योंकि वो वक्ति कुछ से कभी कुछ नहीं करेंगे वो आपके ही जिम्मेदारी रहेगी और जब रगती कोई आपकी जिम्मेदारी बन जाएगा तो आगे धीरे धीरे वो परिशानी आपकी बढ़ चाहिए इस चीज़ को बहुत हद तक आपको सही करने की अवशकता है इस पर ही मूल बात आपको समझने की अवशकता है दूसरी बात है कि कुछ भी हो जाए जो negativity मन में आती उसे तुरंद बाहर करें क्योंकि आप जितना negative होंगे उतना आप पर प्रभा होगा तीसरी बात है लोगों की बातों में नहीं आना है लोगों की बात आपको बहुत प्रभाईद करती है चो होता है आपके गुरु मंत्र का जाप हमेशा करें और दो वक्त शिवा ले अवश रूप से जाए सुभा शाम और ओम्नमे शिवाय का जाप करें ओम्नमे शिवाय